Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number thirty three for class six, विषय हिंदी है। और ये worksheet आपके लिए ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स, उसमें अक्षरों का महत्व जो हमारा चैप्टर है उसी को कंटिन्यू करते हुए हम आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने लेखक गुणाकर मूले द्वारा लिखा गया निबंध अक्षरों का महत्व पढ़ा, जिसमें हमने अक्षरों की खोज और अक्षरों के इतिहास के बारे में जाना कि अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से 6000 साल हुए हैं। तो चलिए अक्षरों के इतिहास के विषय में आगे विस्तार से जानते हैं। अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। ठीक है, तो अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग युग की शुरुआत हुई थी। जब तक अक्षरों की खोज नहीं हुई थी, मनुष्य संकेतों में बात करता था, चित्रों के माध्यम से बात करता था। लेकिन अक्षरों की खोज के साथ साथ मनुष्य जो है वो अपने विचारों का आदान प्रदान करते करने लगा और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने रखने लगा। और तब से मानव जो है वो सभ्य कहा जाने लगा। जब से उसने अपने जो हिसाब किताब है उसको लिख कर रखना शुरू किया, तब से जो है मानव को क्या कहा जाने लगा, उसको सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। तो जब से आदमी ने लिखना शुरू किया तब से ही जो है तब के इतिहास जो है वो मिल मिलना शुरू हो गए। उसके मुश्किल से जो है इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छः हज़ार साल जो है हुए हैं। उसके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास के सबसे पहले का काल कहते हैं। अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को न जान पाते। हम यह न जान पाते कि पिछले कुछ हजार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था, क्या क्या सोचता था, कौन कौन राजा हुए इत्यादि। यानी यदि आदमी अक्षरों का खोज नहीं करता तो हमें भाषा का ज्ञान भी नहीं होता। ठीक है, अब आपको यहाँ पर गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो गद्यांश हम पढ़ चुके हैं। पहला प्रश्न जो दिया गया है, कब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा? ऑप्शन क, जब से वह अपने विचार और अपने हिसाब किताब को बताने लगा। ख, जब से अपने विचार और हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। ग, जब से वह अपने विचार व हिसाब किताब को समझने लगा, या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जब से वह अपने विचार और हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा, तब से मानव सभ्य कहा जाने लगा।
प्रश्न दो, हमारा इतिहास कब आरंभ हुआ? क, आदमी ने जब से सोचना शुरू किया। ख, आदमी ने जब से बताना शुरू किया। ग, आदमी ने जब से लिखना शुरू किया। और घ, आदमी ने जब से पढ़ना शुरू किया। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? आदमी ने जब से लिखना शुरू किया। ग जो है इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप इसके आंसर कर सकते हो, वीडियो पॉज करके इसको कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया है, इतिहास के पहले के काल को क्या कहते हैं? ऐतिहासिक काल, प्रायोगिक काल, प्रागैतिहासिक काल या इनमें से कोई नहीं। तो इतिहास के पहले के काल को क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न चार है, अगर आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो क्या होता? ये आपको यहाँ पर लिखना है। सो यहाँ से आप आंसर लिखेंगे, यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को नहीं जान पाते। यह हम नहीं जान पाते कि पिछले कुछ हजार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था, क्या-क्या सोचता था, कौन-कौन राजा हुए इत्यादि, और हमें भाषा का ज्ञान भी नहीं होता। तो ये आंसर आप जो है इसमें लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए, अब आपको यहाँ पर एक गतिविधि दी गई है, अपनी लिपि के कुछ अक्षरों के बारे में जानकारी एकत्रित कीजिए। क, जो अब प्रयोग में नहीं रहे, तो कुछ जो अक्षर अब प्रयोग में नहीं है, पहले प्रयोग किए जाते थे, वो आपको बताने हैं। और ख, प्रचलित नए अक्षर जो अब प्रयोग में आ गए हैं वो बताने हैं। तो सबसे पहले हम क का आंसर करेंगे, जो अब प्रयोग में नहीं है। तो देखिए, पहले जो है इस तरह के अक्षर प्रयोग में किए जाते थे, ये अब प्रयोग में नहीं है। रव जो है ये पहले प्रयोग होता था इस तरह से, और इसी तरह से ये भी जो है पहले प्रयोग किया जाता था, लेकिन अब जो है इसका प्रयोग नहीं होता है। ख देखिए, प्रचलित नए अक्षर जो अब प्रयोग में आ गए हैं वो जो है कौन से रहेंगे? तो इसमें अ इस तरह के जो है ये प्रयोग में आ गया है, ख जो है प्रयोग में आ गया है, अण प्रयोग में आ गया है। उसके अलावा अगर हम देखें तो आ जो है, जैसे हम डॉक्टर लिखते हैं ना, तो ऐसे ये प्रयोग में आ गया है। क्लियर? तो ये जो है आप इसमें लिख देंगे, तो ये आपका ख का आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये ख का आंसर रहेगा और ये जो है आपका क जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थी बच्चों आपकी आज की हिंदी की worksheet. I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.